अकसर females अपनी health को लेकर काफी चिंतित रहती हैं, males के comparison में females में health issues बहुत जादा होते हैं, जैसे periods late आना, कमर में दर्ध होना, पेट में दर्ध होना, और शरीर में ठकावट, इत्याधी, जैसी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है females को, इनी सभी दिक्कतों को दूर करने के लिए, market के अंदर एक product आता है, जो की ayurvedic tonic है, जिसका नाम है सच्ची सहेली, इसका नाम ही सब कुछ बया कर देता है, सच्ची सहेली मतलब कि जो females हैं, मजलाएं हैं, उनकी जो ये दिक्कते होती हैं, शरीर से सब्बंदित दिक्कते, उ में काफी कारगर होता है, आखिर ये काम कैसे करता है, इसके अंदर होता क्या है, कैसे कारगर है, और कैसे इसे इस्तमार किया जा सकता है, आल इस वीडियो में हम इन प्रमुक बिंदू उबर ही बात करने वाले हैं, तो सबसे पहले बात आती है कि इसके अंदर होता क्या है, जो ये इतना helpful है females की health conditions में इसके अंदर शतावरी होता है जो basically उनकी जास्ट्रिक प्रॉब्रम्स को दूर करने में मदद करता है और जो females lactation पे होती है यानि कि जो महिलाय अपने बच्चों को स्तन बान कराती है उसमें भी helpful होता है इसके अंदर मंजिस्था होता है जो की health करता है diabetes को यानि की blood sugar level को control करने में अब बात करते हैं कि इसके अंदर होता क्या है इसके अंदर शतावरी होता है जो females में जास्ट्रिक प्रॉब्लम्स को दूर करने में मदद करता है और जो females यानि की महिलाय स्तन पान कराती है lactation पे होती है तो उनमें भी helpful है साधी साथ इसके अंदर मंजिस्था होता है जो diabetes को control करने में यानि की blood sugar level को maintain करने में मदद करता है इसके अंदर अरजुना होता है जो heart को यानि की जो हमारी health hydrated problems होती है रिदे से सम्मधित दिक्कते होती है उन सबको maintain करने मदद करता है इसके अंदर अशुदंदा होता है जो immunity को boost up करता है body के अंदर उनको basically जो भी एक हमारे अंदर foreign particles आते है यानि की जो infection हो जाता है उसको control करने मदद करता है body को active करने में यानि की energize करने में मदद करता है उनको एक शारिनिक शंता प्रदान करता है जिससे की वो अपने पूरे दिन की एक दानिव दिन चरिया को अच्छे से कर सके अपना काम ठीक से कर सके इसके अंदर तश्मुला होता है जो basically respiratory problems को दूर करने मदद करता है और साथ digestion को control करने मदद करता है यानि की पाचन की रिया सही से चलती रहे एक महिला के अंदर उसमें helpful है और इसके अंदर basically अशोका होता है जो mensuration problems होती है जैसे mensuration cramps या periods late आना, periods जल्दी आना ऐसी दिक्कतों को दूर करने में ये अशोका मदद करता है इस ayurvedic tonic के अंदर इतने सारे जो benefits है जैसे महिलाओ में जितनी भी महिलाओ के अंदर जितनी भी दिक्कते होती है शरीर से सम्मंदित उसमें जो helpful है वो सब इन ही आयूर्वेदिक के जो हमारे herbs है अयूर्वेदिक herbs जिने हम कहते हैं ये मदद करते हैं अब बात करते हैं कि इस आलेरिक शम्ता जो है उसको अच्छे से maintain कराता है शारिक शम्ता परदान करता है जिससे कि उनकी body energized रहती है वो अपना काम ठीक से कर पाते हैं ये basically inner strength को improve करने मदद करता है और साथी साथ जो wellness होती है body की यानि कि एक ठीक तरीके से अपना body काम करती रहे उसमें किसी भी तर क्रेम्स आ जाते हैं अब चाहे वो mensuration क्रेम्स आये या muscle क्रेम्स आये तो जितनी भी ये दिक्कते होती है उनको दूर करने मदद करता है साथी साथ इसके अंदर 67 house का combination है यानि कि सड़ सड़ हर्स इसके अंदर present है जो काफी कारगर होती है और मलाव में जितनी भी दिक्कते होती है उनकी शरीर से संबंदित उन सब में कारगर है साथी साथ ये मदद करता है कि जो body weakness होती है शाड़िक ठकान हो जाती है और mind भी relaxed नहीं रहता है तो उन सब दिक्कतों को दूर करने में भी मदद करता है और last ये basically help करता है कि जो problems होती है जैसे mood swings हो जाते है females में और सा करती है तो इन सब दिक्कतों को भी दूर करने में मदद करता है और जो ये और वेद्टिक टोनिक है जिसका सची सहली अब बात करते हैं कि इसे हमें استعمal कैसे करना चाहिए जानी कि डूजिशचिक है तो दिन में एक दिन में दोसे तीन बार दोसे तीन टीस्पून आनि कि ज चोटी चमज जिसे हम कहते हैं, दो से तीन चमज दिन में दो से तीन बार लेनी चाहिए, या फिर जो आपका फिदिशन यानि कि डॉक्टर सजेस्ट करता है, उसी के अनुशार आपको इसका यूज करना है, इसकी डोज लेनी है, और साथी साल इसे हमेशा खाने के बाद लेन है, खाने से पहले नहीं लेना है, तो एक चीज ध्यान रखेगा, जो भी डोजेस है, इसकी वो बेसिकली, या तो आप दो से तीन बार, दो से तीन चमज दिन में दो से तीन बार ले, या फिर अपने डॉक्टर से कंसर्ट करें, और जो डॉक्टर कंसर्ट करता है, आपको बताता है, उसके अनुसार आपको इसकी डोज रखनी है, अब बात आती है, इसकी सेफटी की, इसके प्रिकॉशन की, कि किन किन चीजों पर हमें साब खानी बरतनी है, सबसे पहला इसे इस्तिमार करने से पहले, जो इसके उपर लेबल होता है, डिरेक्शन लिखी होती है, स्लिप पे वो आपको पढ़नी है, उसके बाद इसे हमेशा बिसिकली पूर और ड्राइ प्रेस पर ही रखना है, और सनलाइट से इसे बचा कर रखना है, अगर सनलाइट के टच में आएगा, उससे एक्स्तोज होगा, तो ये जो टोनिक है, अजर वेदिट टोनिक, ये खरा इसे इसकाल करते हैं, यूस करते हैं, तो मेडिकल स्परविजन यानि की डॉक्टर की निगरानी में, जो हमारे हेल्थ केर वर्कर्स होते हैं, उनके निगरानी में ही आपको इसका इसक्तुमाल करना है, तो ये था संपूर्ण जानकारी, सच्ची समिली, जो एक उसके लिए और अमेजिंग फैक्स के लिए जुड़े रहिए फामेसे इंडिया लाइप के साथ